Hello everyone, welcome back to our channel. तो इस वीडियो में हम जो बात करने वाले हैं वो करने वाले हैं आज फ्लू फ्रेश डेढ़ सौ के बारे में पूरी जानकारी जानेंगे और इसके अंदर आपको जो फार्मूला मिलता है, जो साल्ट देखने के लिए मिलता है आपको इसके अंदर, उसके बारे में भी हम आज बात करेंगे, इसके बारे में जानेंगे ये किस किस चीज़ में आपके काम आता है और ये क्या है। ओके, और बहुत सारे लोग क्या करते हैं, इन टैबलेट को ले आते तो हैं जिसमें ये फार्मूला मिलता है Fluconazole, ये जिसमें मिलता है, बहुत सारे लोग इसको लेकर आ जाते हैं बट उनको खाने का तरीका नहीं पता होता है, सही तरीका उनको पता नहीं होता कि आखिरकार कितने दिन के बाद दूसरी टैबलेट उनको खानी चाहिए। तो इस वीडियो में आपको इसके डोजेज़ के बारे में बताने वाला हूँ और इसके अंदर जो आपको साल्ट कॉम्पोजिशन मिलता है उसके बारे में पूरी जानकारी बताने वाला हूँ। तो अगर आप अपने यूट्यूब पर पहली बार आए हैं और अभी तक आपने अपना यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ जाकर अपने यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमारी वीडियो आपके लिए किसी भी तरीके से हेल्पफुल रहती है तो हमारी वीडियो को लाइक एंड शेयर करना भी ना भूलें। तो जैसे मैंने आपको बताया, हमारे पास है आज स्मार्ट कंपनी की फ्लू फ्रेश डेढ़ सौ, ओके, जिसमें आपको जो कॉम्पोजिशन देखने के लिए मिलता है। मैं आपको एक बात बता दूं, बहुत सारे लोगों को नहीं पता होगा कि आखिरकार ये कॉम्पोजिशन, फार्मूला, ड्रग, साल्ट क्या होता है। तो मैं आपको बता दूं, इसमें आपको जो दवाई मिलती है, ये देखिए, ये Fluconazole इसकी दवाई है और ये जो है ये एक प्रोडक्ट नेम है जिसको इस स्मार्ट कंपनी ने बनाया तो रखा है। अगर इसको कोई और कंपनी बनाती, जैसे कि सिस्टॉपिक ने बनाया है, तो सिस्टॉपिक ने क्या रखा है, ए एफ नाम रखा है, उसमें भी आपको Fluconazole मिलती है, बट स्मार्ट कंपनी ने बनाया है तो इसका फ्लू फ्रेश रखा है, बट उसके अंदर आपको जो दवाई मिलती है वो सेम ही मिलती है। ओके, तो ये जो Fluconazole है ये एक एंटी फंगल साल्ट है, एक एंटी फंगल ये टैबलेट्स हैं। मैं आपको टैबलेट दिखा देता हूँ इसके अंदर, देखिए एक मिनट, ये देखिए, ये डेढ़ सौ एम जी की टैबलेट है। इतनी बड़ी आपको इसके अंदर टैबलेट देखने के लिए मिलती है, एक ही टैबलेट मिलती है। और इसका जो प्राइस है एक टैबलेट का, ये देख सकते हैं बारह रुपये इसका प्राइस है। आपको आफ्टर मार्केट कहीं पर भी मिल जाएगी। ओके, तो मैंने आपको जैसे बताया ये एक एंटी फंगल टैबलेट है जो आपके दांत, खाज, खुजली से रिलेटेड जो प्रॉब्लम्स हो जाती हैं आपको, ये उनमें काम आती है। आपके अगर कोई भी जैसे एंटी फंगल कोई भी दिक्कत हो गई, आपको फंगल प्रॉब्लम हो गई है, फंगल बैक्टीरियल जो हो जाता है, अगर उससे रिलेटेड आपको कोई भी दिक्कत हो गई है, परेशानी हो रही है, तो आप इनको ले सकते हैं, आप इनको खा सकते हैं। आपको बहुत ही बढ़िया इनका रिजल्ट देखने के लिए मिलेगा। और ये आपको मैंने बताया नॉर्मली किसी भी मेडिकल स्टोर पर आपको मिल जाएंगी। और अगर आपको इस प्रोडक्ट नेम से नहीं मिलती है कोई बात नहीं, आप Fluconazole के नाम से डेढ़ सौ एम जी के नाम से आप इनको ले सकते हैं मार्केट में। तो मैंने आपको बताया ये आपके दांत, खाज, खुजली में फंगल इन्फेक्शन से रिलेटेड जो भी आपके प्रॉब्लम्स हो जाती हैं, आपके फुट में फंगल इन्फेक्शन हो जाना, दांत खाज खुजली हो जाना, ऐसी कोई भी दिक्कत होती है आप इसको यूज़ कर सकते हैं। ओके, तो हमने इसके बारे में जाना ये किस किस बीमारी में काम आती है और ये जो साल्ट है इसके अंदर ये कौन से ड्रग से रिलेटेड करता है। तो अब इसके हम डोज के बारे में बात कर लेते हैं, आखिरकार आपको इसके डोजेस किस तरीके से लेने चाहिए। तो इसके जो डोजेज़ हैं, आपको एक टैबलेट लेनी है प्रेजेंट में, आप कभी भी ले लें एक टैबलेट लेकर कम से कम आपको एक से दो दिन का गैप देके तीसरे दिन आपको एक टैबलेट खानी है।
आपको ये सुबह शाम के बेसिस पे नहीं खानी है बिल्कुल भी कि आपने एक टैबलेट सुबह खा ली, एक टैबलेट शाम खा ली। आपको कम से कम एक या दो दिन का गैप दे के दूसरी टैबलेट जब खानी है, इस बात का आप ध्यान रखिए। और अगर आप इस टैबलेट को ज़्यादा एमजी में लेकर आते हैं तो कम से कम आपको तीन दिन का गैप देकर उसको खाना चाहिए, ओके। और अगर आपको कोई डॉक्टर कंसल्ट कर रहा है कि आपका कोई डॉक्टर आपको बता रहा है इस तरीके से आप इस मेडिसिन को लीजिए, तो मैं आपको बताता हूँ, आपका जो डॉक्टर बता रहा है आपकी कंडीशन देख के, आपको मतलब आपकी हेल्थ कंडीशन देख के, आपके बॉडी बेसिस पे वो आपको डोजेस बताते हैं कि ये इतनी एमजी इस टाइम पे अगर इनको दी जाए इतनी ज़्यादा एमजी तो वो हैंडल कर सकते हैं, नहीं कर सकते हैं। तो इस बात का ध्यान रखें, अगर आपके डॉक्टर आपको मतलब जिस तरीके से वो आपको बता रहे हैं डोजेस, तो उसी तरीके से आप लीजिए। तो आज की वीडियो यहीं तक। I hope आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी और हमारी वीडियो आपके लिए किसी भी तरीके से हेल्पफुल साबित रही हो तो प्लीज़ जाकर अपने यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो चलते हैं, मिलते हैं आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में।